हलो फ्रेंड्स आजके मैं अपनी इस वीडियो के अंदर आपके साथ शेर करना चाहते हूं बहुत जादा इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन लेकिन स्टूडेंट की रिगार्डिंग नहीं मेरे जैसे ही टीचर्स के रिगार्डिंग जो टीचर्स जोहां नोदे विद्याले मे जोब करना चाहते हैं contact basis पे मैं पर्मानेट की बात नहीं कर रही हूं इस टाइम पे contact basis के लिए registration होना start हो गया है 2nd July से यह start था और 11 July को इसकी last date है registration करने की सो मेरी आप सभी से request है कि या तो आप में से या फिर आपके ask pass को really में जो NBS में job करना चाहता है apply करना चाहता है आप उस तक ये information ज़रूर पहुचाना अब साथ में कुछ important बाते हैं जो last year से इस साल थोड़ी different हुई है वो मैं आपके साथ share करना चाहती हूँ जैसे कि number one last year तो क्या था जैसे नवोध्या के eight reasons है तो eight reasons के अंदर आप कितने भी reasons के अंदर apply कर सकते थे लेकिन इस time पे restriction लगाई गई है एक limitation है ये लगा लुआ कि सिर्फ आप एक ही reason के लिए apply कर सकते है मिल्स आप एक से जादा reason के लिए apply नहीं कर सकते हैं तो मेरी request है आप से कि आप particular अपने reason के अंदर पहली आप चेक कर लेना कि आप अपनी particular जिस post पी आप apply करते हैं second thing जो different है वो ये है कि last year जो criteria था उसमें 70-30 का ratio रखा गया था जो इस सार थोड़ा सा differ है like 75 है आपका academic का और 25 है आपका interview का तो इनको combine करके ही आपकी merry list बनेगी अब जो ये 75 है इसमें भी further आपका distribution है like आपके जो essential qualification है 40 marks उनके है beard के लिए 10 marks करके मैं बात PGT की कर रही हूँ और 15 marks आपके experience के है और I think 10 marks आपके higher qualifications के है लेकिर अगर PGT की बात की जाए तो वहाँ पे higher qualification नहीं होती तो जो beard के 10 marks थे उनको 5 marks beard के अंदर और 5 marks seated के लिए divide कर दिया गया है अब जैसे कि बात की जाए experience के 15 marks की तो उसके अंदर अगर आप residential अगर आप बात करो school में ही अगर आप पढ़ाती थे पहले कहीं पर teach करते थे मिल्स आपके पास residential school का ही अगर आपके पास certificate है तो ही आपको experience के marks मिलेंगे और एक यह के टू marks है अदरवाइस आपको experience के marks नहीं मिलेंगे तो आप इस चीज को थोड़ा सा ध्यान में दें सेकिंड तिंग अप अपलाई कैसे करें है और क्या-क्या required essential qualifications है इसके बारे में knowledge कहां से ले तो dear friends मैं अपने description box में आपके लिए direct link डालूँगी जैसे कि मैंने आपको पहले भी शोयर किया पूरे इंडिया के अंदर eight reasons है so eight reason में separate reason के अंदर apply करने के लिए मतलब separate link बनाया गया है तो वो link में अपने description box में डालूँगी second thing एक PDF डालूँगी जिसके अंदर complete information होगी कि क्या-क्या criteria है कितने marks होने चाहिए आपके और किस चीज के लिए क्या-क्या required conditions है तो वो सारे की सारी बाते लेकिन हमारे कई friends को नवद्य के बारे में ज्यादा detail में नहीं मालूम है अगर आपको पता है तो well and good आप मेरे description box में जाए और link पे click करके आप बाकी information है वो उसमें fill करते अब जब आप उसमें online fill करेंगे तो उसमें mainly 2 parts upload होते हैं पहले वाले part में आपको एक form मिलेका जो आपको print out लेना है fill करना है उसको scan करके दुवारा से upload करना है दूसरे वाले part में आपका Google form है ये दूसरे वाले part में आपकी जितनी भी required document है आपके like आपकी degree से related experience से related like और कोई certificates है आपके पास merit के तो वो आप उसके अंदर upload कर सकते ह है तो ये है आपका process uploading का अब जो मैं बात आप से कर रहे हूं कि हमारे बहुत सारे friends नवद्य के बारे में नहीं जानते तो मैं last के एक minute में नवद्य के बारे में कुछ आप से share करना चाहती हूं जिनको नवद्य के बारे में नहीं पता नमर वन पुरे इंडिया के अंदर 28 state और 8 union territory है लेकिन 27 state और 8 union territory में ही हमारा नवद्य है तमिल लाडू को छोड़के बाकि सारी state में नवद्य विदाला है अब जो नवद्य विदाला है वो इस टाइम पे 646 आपके functional है जो proper functioning में है जो residential है आपके code education है जिनमे English medium school है आपके और आपका CBST से affiliated है अब क्योंकि बात की जारी है residential school है तो आपको यहीं पे रहना पड़ता है in campus मिल्स आपको रहने का खाने का यहीं पे ही होता है अभी तो क्योंकि बच्चे स्कूल में है नहीं राइट आपके online classes है तो जो contact teacher है उनको अपना food का खुदी देखना पड़ता अपना खाना कर सकते हैं खुद से भी खा सकते हैं अधरवाइस आप वहाँ पे भी आपको तीनों टाइम का खाना वहाँ पे आपको free of cost मिलता है तो यह advantage है NVS के टीचर के लिए आपको कहीं जाना नहीं है आपको रहने की टेंशन है आपको खाने पीने की टेंशन है आपक को करने पड़ते हैं तो एक कुछ required सी चीजे थी जो मैंने आपके साथ share की जो आपको कुछ पता होनी चाहिए एक्स्ट्रागर आपको knowledge लेनी है तो आप NVS की साइट पे जाके भी ले सकते हैं सेकें तिंग जो अपके बार थोड़ी सी डिफर है वो आप थोड़ा सा ध्या क्योंकि सिकेंड जुलाई से स्टार्ट हो चुका है और 11 जुलाई इसकी लास्ट डेट है तो आई होप सो आप या तो खुद अपलाई करेंगे या फिर मैक्सिम्म लोगों तके बाश शेयर करके जो रियले में इस ताइम को रियले में जिस परसन को इस टाइम पर जोब की रिक्वाइरमेंट है और जो क्वालिफाइड भी है वेल क्वालिफाइड है वेल डिजर्विंग स्टूडेंट है या कैंडिडेट है नोट सुडेंट तो वह यहां पर प्लाई कर सकता है तो थैंक यू वेरी मैच अब डिस्क्रिशन बोक्स में जाके हर एक रिजन का डिर जी बन